Hi friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. If you are new to the channel, don't forget to subscribe और ये बेल बटन जो है इसको प्रेस करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट कर लीजिएगा, मतलब जब भी हम लोग कोई नया वीडियो अपलोड करते हैं आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलता जाएगा। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। ऑब्वियसली कल के लिए नहीं, वो अलग से वीडियो आएगा। हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं कि मार्केट आज का कैसा था। वैसे मुझे बहुत सारे कमेंट आए, मार्केट आज ट्रिकी था, वोलाटाइल था, डाउन साइड में था नो डाउट, बट वोलाटाइल था। तो बहुत लोगों के दोनों साइड में एसएल हिट हुए। तो ऐसे समय पे मार्केट को हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कहाँ पे ट्रेड अपॉर्चुनिटी बन सकती थी और किस तरह से। देखो, मेरा भी एक डिसेंट सा प्रॉफिट हुआ, काफ़ी लोगों का प्रॉफिट भी बना। आप Telegram चैनल पे जाके देखोगे तो बहुत सारे स्क्रीनशॉट भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे, लोगों ने प्रॉफिट भी किया, बट कुछ लोगों के यहाँ पे लॉसेस भी हुए, इसीलिए मैंने वो स्क्रीनशॉट आया वो भी दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, ऐसे समय पर हम लोग किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं ये देखना बहुत ज़रूरी है, इसे समझना पड़ेगा कि अगर क्या माइंडसेट रहना चाहिए और किस तरीके से होता है, राइट। अब यहाँ पे हम लोग चलते हैं सीधा nifty का, nifty के इसको देखते हैं। तो आप देखो क्या हुआ है ना, पहले मार्केट ने एक पॉज कैंडल बनाई, फिर एक हैमर टाइप का कैंडल फॉर्मेशन हुआ और एक इनसाइड कैंडल फॉर्मेशन हुआ। उसके बाद में ब्रेकआउट आते हुए मार्केट ने ओपनिंग से 200 प्लस पॉइंट वन डायरेक्शन मार्केट ने मूवमेंट की। अब यहाँ पे क्या था ना, मार्केट ट्रेंडिंग था तो अच्छा खासा लोगों का पैसा भी बना होगा, but at the same time आज मार्केट में हम लोग यहाँ पे रेडी नहीं थे। हाँ, यहाँ से अगर शॉर्ट होता था ऊपर के लेवल से इस जगह से तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हुई। अब गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद में वोलेटिलिटी भी क्रिएट की गई, उस वजह से क्या हुआ ना, बहुत लोगों के दोनों साइड में एसएल हिट हुए। तो इस सेशन को ऐसे समय पे मार्केट को किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं, मेरा क्या माइंडसेट था, अगर मैंने भी गलती की तो कहाँ पे की, ये सारी चीज़ें हम लोग आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, लर्निंग वीडियो रहने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। मार्केट तो क्लोज हो चुका है, हम लोग कुछ नहीं कर सकते, but we can learn from the previous chart. हम लोग देख के समझ सकते हैं कि आगे ऐसी गलती ना हो या फिर इस तरीके से हम लोगों को चीज़ें करनी चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं फ्रेंड्स nifty का आज क्या ट्रेंड। अगर देखो ना, अब देखो अभी चार्ट बन चुका है, ठीक है, मुझे सिंपल सी बातें समझती है। अब चार्ट बनने के बाद अब यहाँ पे आप कुछ भी ज्ञान फैल दो कि ये करना है वो करना है, ये सिंपल सा, वो सबको समझ में आएगा, राइट। बट लाइव मार्केट में जब चीज़ें होती है ना तब बड़ा गड़बड़ होता है। देखो सबसे पहली चीज़ क्या हुई, ये हमारी लेवल्स थी। इसमें तो आपको बिल्कुल सा पता है कि हम लोगों ने प्लान भी बनाया था कि अगर यहाँ पे शॉर्ट अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं तो I was ready कि मैं यहाँ पे शॉर्ट करने के लिए रेडी था, ठीक है। <clears throat> मैंने ये भी कहा था कि यहाँ से अपसाइड थोड़ा सा देखेंगे, अगर यहाँ से सपोर्ट मिलता है तो, और मैंने ये भी कहा था कि ये लेवल इंपॉर्टेंट है। अब हुआ क्या, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझते हैं, मार्केट हुआ डायरेक्टली गैप डाउन। अब कितने पॉइंट का गैप डाउन हुआ, यहाँ से क्लोजिंग पकड़ते हैं और ओपनिंग देखते हैं तो मार्केट ऑलमोस्ट 90 पॉइंट्स, 85 पॉइंट, 85 टू 90 पॉइंट्स का गैप डाउन मार्केट ने ओपनिंग दी। अब ये जो गैप डाउन ओपनिंग हुई उसके बाद में सीधा मार्केट फॉल करते गया और हमारी जो इंपॉर्टेंट लेवल थी 15,480 यहाँ पे जाके एक बियरिश कैंडल ने क्लोजिंग दे दी। अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इस कैंडल का फॉर्मेशन देखते हुए और मार्केट जब नीचे आया तो मैंने यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी देखी कि देखो आज का वेनसडे, मैं अपना माइंडसेट भी बताऊंगा कि मैंने क्यों ट्रेड किया था, कैसे ट्रेड किया था और कहाँ पे एग्जिट हुआ। तो उसमें क्या हुआ ना कि मैंने ये सोचा कि देखो अभी क्या है ना 15,000, देखो अभी मैं तो 15,700 वगैरह सेल करने का सोचता, लेकिन प्रीमियम नहीं है अवेलेबल। इस जगह पे जब मैंने ये देखा कि क्लोजिंग हो चुकी है ऑलमोस्ट, तो ऑब्वियसली मैंने इस इसी जगह पे ट्रेड लिया। अगर ये ऊपर चला जाता तो मेरा एसएल हिट होता, नो डाउट। बट मेरा यहाँ पे प्लान क्या था वो मैं बता दूँ आपको। देखो आज वेनसडे है, वेनसडे है तो जनरली आप लोगों ने ऑप्शन जो बाय किए होंगे ना वो देखे भी होंगे कि इतनी मूवमेंट करते नहीं, भले nifty यहाँ से यहाँ आएगा लेकिन ऑप्शन के प्रीमियम मूव नहीं करते। तो ऐसे समय पे हम लोग क्या कर सकते हैं ना, बेसिकली हम लोगों को उसका एडवांटेज मिलता है। वो एडवांटेज कैसे मिलेगा तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ। जस्ट मिनट, मुझे इसको सिलेक्ट करने दो। हाँ, तो उसमें क्या होता है कि इस जगह पे अगर मैंने कोई ऑप्शन सेल किया हुआ है, राइट, मैंने यहाँ पे सोचा कि हम लोग पहले कॉल सेल कर देते, अगर मार्केट यहाँ से ऊपर चला जाता है तो मैं यहाँ पे पुट सेल कर देता। <clears throat> उससे क्या होता, देखो मैं सबसे पहले कॉल सेल कर रहा हूँ सी, उसके बाद में मैं पी सेल कर रहा हूँ, तो कॉल और पुट दोनों सेल हो जाते इस जगह पे। और मार्केट सबसे पहले एक बात समझते हैं, देखो मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, कहाँ पे ओपन हुआ है, इस जगह पे, तो ये मार्केट की ओपनिंग थी, राइट। अब यहाँ से ओपन होते ही मार्केट ने रेजिस्टेंस लेके मार्केट नीचे आ गया। वैसे अगर कल हम लोग ये लेवल ड्रॉ करें तो आपको ये लेवल मिल जाएगी। तो यहाँ पे क्लियर था कि मार्केट ने ओपन होते ही रेजिस्टेंस लिया है। अगर मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले लेता और मैंने यहाँ पे कॉल सेल कर दी, इस पॉइंट पे मैंने कॉल सेल कर दी, अगर ये अपोजिट जाता तो क्या था, मैं यहाँ पे पुट सेल कर देता। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर चला जाता तो मेरे मतलब मुझे मेरे पोजीशन में कॉल में लॉस होता, ठीक है, मैंने पहले से कॉल सेल किया हुआ है तो उसी जगह पे मैं थोड़ा सा ऊपर पुट सेल कर देता। अब उससे क्या होता, ये बन जाता हमारा स्ट्रैंगल। अब मार्केट हल्का सा ऊपर जाता तो कॉल में जो लॉस हो रहा है वो पुट प्रॉफिट देगा। तो कहीं ना कहीं इस जगह पे अगर मार्केट ऊपर जाता है तो यहाँ पे फिर से एक रेजिस्टेंस आने के चांसेस है। हाँ, अगर ये ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर मुझे अपना पुट, ये जो नीचे वाला पुट निकाल के ऊपर का पुट बेचना पड़ता था, क्योंकि कॉल में और ज़्यादा लॉस होता था। तो आप लोग स्ट्रैंगल का एक वीडियो है यूट्यूब पे जाके आप देख सकते हो, जहाँ पे सर्च करोगे कि आ, या फिर मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, या आप सिंपल सर्च करोगे कि short strangle strategy trade master edutech, तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो यहाँ यहाँ पे एक रेजिस्टेंस तो आता ही था, जैसे यहाँ पे मार्केट आता एक रेड कैंडल बनती, तो यहाँ पे अगर ये नीचे आ जाता तो क्या होता ना कि इस जोन में अगर रेजिस्टेंस और सपोर्ट है तो ये टाइम फ्रेम अगर यहाँ पे टाइम कंज्यूम करे मार्केट टाइम स्पेंड करे मार्केट, तो क्या होगा ना, मेरे स्ट्रैंगल में दोनों साइड से शायद प्रीमियम डीके हो जाए और मुझे प्रॉफिट मिले, क्योंकि आज का दिन था वेनसडे, तो इसीलिए मैंने इनिशियली वो रिस्क कंसिडर की और रिस्क को कंसिडर करते हुए मॉर्निंग में ही इसी जगह पे यहाँ पे मैंने हमारा कॉल सेल कर दिया था। अब वो जो कॉल था वो था 15,600, राइट। 15,600 का कॉल यहाँ पे मैंने शॉर्ट कर दिया था और उसकी जो प्राइस थी 15,600 के कॉल की, वो लगभग मुझे मिला था 35 के आसपास। अब हम लोग जाके देखते हैं कि 35 के आसपास वो कॉल कितने बजे था। मैं आपको बता रहा हूँ कि 9:15 के क्लोजिंग को हम, हाँ थोड़ा सा टाइम लगने वाला है वीडियो को, लेकिन चीज़ों को हम लोग आराम से देखेंगे और समझेंगे, राइट। अब देखो यहाँ पे आते हैं हम लोग 15,000, इसको हटा देते हैं, 15,600 कहीं यहीं पे होगा, चलो 15,600। See basically this is the 15,600 call, right. अब 15,600 कॉल को हम लोग क्या करते हैं ना, यहाँ पे इस क्लोजिंग टाइम फ्रेम पे थोड़ा सा नीचे आएगा, ऑलमोस्ट 36 यानी हाँ यहाँ पे ये। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसी पॉइंट पे मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया था, राइट, क्योंकि ऑब्वियसली मैं क्लोजिंग बेसिस पे यहाँ पे 37 पे करना चाहिए था, लेकिन मेरा सेल हुआ जो 35 पॉइंट समथिंग पे हुआ। अब 35 पे सेल करने के बाद हम लोग nifty को देखते हैं कि मार्केट ने किस तरह से मूवमेंट वहाँ पे उस जगह पे हुई। अब देखो यहाँ पे हम लोगों ने सेल तो कर दिया है मार्केट को, राइट, यहाँ पे सेल कर दिया है। अब नीचे तो मार्केट आया, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब यहाँ पे पहले नीचे आया, फिर ऊपर गया, रिटेस्ट पे भी हम लोगों को यहाँ पे एंट्री मिल सकती थी। यहाँ पे आप देखो कि 15 मिनट की कैंडल है, मार्केट नीचे आके ऊपर जाके फिर नीचे की तरफ आया। अब यहाँ पे जब मार्केट ये मूवमेंट कर रहा था, ठीक है, तो कहाँ तक मार्केट नीचे आ सकता है? देखो हमारा जो सपोर्ट था ऑलमोस्ट 348 पे था, लेकिन ये 348 पे आने के पहले मैं आपको, अगर आप एनालिसिस का वीडियो हमेशा देखते होंगे तो आपको पता होगा, कल के डेट में भी आप लोगों ने देखा कि हमारी ये इंपॉर्टेंट लेवल होगी, तो मैंने कहीं ना कहीं इस चीज़ को ध्यान रखा था और मैंने इस लेवल को यहाँ पे ड्रॉ करके रखा था, राइट। मैंने आपको Telegram CHANNEL पे भी बताया हुआ है, तो ये लेवल को मैंने ड्रॉ करके रखा था। ऑब्वियसली इसका कलर मैंने कुछ तो भी रेड बनवा दिया था, हम लोग इसको रेड कलर से मार्क कर लेते हैं। अब देखो रेड नहीं तो ग्रीन कर लेते हैं because it is support, right. तो कहीं ना कहीं इसी जोन में मार्केट ने कल एक बड़ी बाइंग आई थी। देखो मार्केट ओपन हुआ, ऊपर नीचे हुआ और यहाँ से बाइंग होके मार्केट ऊपर की तरफ गया। तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि, मतलब पॉसिबल नहीं है ऐसा नहीं है, लेकिन there is a very less probability कि मार्केट सीधा सीधा नीचे आए। तो मार्केट क्या करेगा, इस पॉइंट तक आएगा और यहाँ पे कुछ ना कुछ ग्रीन कैंडल बनाएगा। तो प्राइमरीली इसने बनाया भी, लेकिन अगर ये नेक्स्ट कैंडल आई तो उसके बाद में अगर नीचे क्लोज कर देती तो फिर से इस लेवल तक मार्केट को आने में, मतलब इस लेवल तक मार्केट को आने को कोई टेंशन नहीं था। ये देखो ये जो पॉइंट है, जस्ट अ मिनट, हाँ तो ये जो पॉइंट है ना, हम इसको मार्क कर लेते हैं। ये, ये जो, ये जो लेवल रहेगी यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ तक तो मार्केट आना चाहिए था, ठीक है। यहाँ टच करे नहीं करे, देखो मैं अगर सेल कर रहा हूँ तो मुझे कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक आ जाता है तो वहाँ पे कुछ नहीं बचेगा प्रीमियम में। लेकिन मुझे इस जोन में आने के पहले इसका हम लोग कलर चेंज कर लेते हैं।
ठीक है। इस जोन में आने के पहले मार्केट ने इसको ब्रेकडाउन करना चाहिए, बट मार्केट नीचे आया लेकिन क्लोज ऊपर करा गया, मतलब कर गया और ग्रीन कैंडल बन के ऊपर चला गया। अब अगर हमारे लेवल पर देखेंगे ना, देखो मैंने यहाँ पे इस जगह को यहाँ पे 35 पे सेल किया था, 35.5, और आप देखोगे इसका जो लो बना है ना, मैंने आपको ये सारी चीज़ें Telegram पे भी अपडेट कर दी, 21.5 के आसपास इसका लो था, हम लोग एग्जैक्टली देख लेते हैं 21.8 या उसका लेवल था। तो आप देखो कि 35.5 या 36 से अगर आपको 21, 22 तक मिलता है तो ऑलमोस्ट 14-15 पॉइंट्स यहाँ पे बन गए थे आपके थोड़ी टाइम में, राइट। आधे घंटे के अंदर आपके 14 15, अ, 15 पॉइंट्स के आसपास अगर प्रॉफिट आपको हो रहा है तो आप क्या कर सकते हो, देखो मो-, अगर मॉर्निंग में आपने अगर यहाँ पे, अ, मान के चलो कि 5 लॉट्स लिए तो आपको ऑलरेडी पता है कि nifty में एक इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। अब ये क्लोज करेगा नहीं करेगा, लेकिन आपको यहाँ से 15 पॉइंट मिल चुके हैं, तो आप एक काम कर सकते हो, 5 में से वो 3 लॉट निकाल दो, 2 लॉट को रखो। तो I also did the same thing, मैंने अच्छी खासी क्वांटिटी यहाँ पे निकाल दी, मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया। अब कुछ क्वांटिटी मैंने रख दिया, क्योंकि देखो इतनी बड़ी बाइंग आके मार्केट ऊपर गया ना, तो यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल तो बनना ही था, but I was in that thought कि मार्केट है ना यहाँ से जाएगा, मतलब यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनाएगा और ये ग्रीन कैंडल बना के, ये ग्रीन कैंडल बना के मार्केट फिर नीचे आना चाहिए, ठीक है। I was on that kind of thing, क्योंकि मैंने आपको ये भी बता दिया था Telegram पे जो डेटा है हमारा वो निगेटिव है, ठीक है। तो निगेटिव डेटा है तो मार्केट नीचे के तरफ ही आना चाहिए, इस तरह सा हमारा एक ये था। तो अब यहाँ पे क्या हुआ ना कि ये जो कैंडल है अगर आप देखोगे, ये कैंडल काफ़ी अच्छी बनी, आप देख लो इसको काफ़ी, इस बॉडी को इस बॉडी ने कवर किया हुआ है और ये कैंडल काफ़ी स्ट्रांग बन चुकी है। अब ये कैंडल ने ऐसे नहीं बनना चाहिए था, ये यहाँ पे आना चाहिए था, फिर दूसरी कैंडल जाना चाहिए थी, फिर ये दूसरी या तीसरी कैंडल से रेजिस्टेंस लेके मार्केट नीचे आना चाहिए था टच करके। लेकिन ये जब कैंडल बुलिश अच्छी बन गई ना, तभी मेरे दिमाग में मतलब ये चीज़ आ गई कि यार समथिंग is going wrong, कि शायद ये अभी ऊपर की तरफ ना जाए। और नेक्स्ट कैंडल ने इसी लेवल को काट दिया। अब ये लेवल को जब काट दिया ना, तो आप देखो कि ये जो टाइम है, ये टाइम था ऑलमोस्ट 10:30 का, ठीक है, सेंटर में। तो हमारा जो ऑप्शन है 10:30 पे आप जाके देखोगे इसी लेवल पे, तो आपने जहां पे भी आपका ऑप्शन सेल यहाँ पे किया 35 से आपको यहाँ पे 21 मिले 15 पॉइंट्स, और ये फिर 30 पे आया, राइट। और जब ये फिर से यहाँ पे आया ना, तो मेरे पास जो क्वांटिटी थी वो एक्चुअली मैंने उसी समय पे नहीं निकाली, मैंने वेट किया, वो ऊपर तक गया और फिर ये नीचे आया और इसी समय पे क्लोजिंग हो गई, तो ऑलमोस्ट 35 के आसपास मैंने उसको एग्जिट कर दिया, राइट, क्योंकि मेरा बाकी क्वांटिटी में प्रॉफिट हो चुका था। अब ये प्रॉफिट होने के बाद आप देखो कि फिर से ऊपर तक गया, इसके हाई तक ऑलमोस्ट 45 46 का हाई लगा और फिर मार्केट नीचे की तरफ आ गया था। अब यहाँ पे क्या हुआ, दूसरी चीज़ जो हालांकि मैंने नहीं करनी चाहिए थी, बट, अ, अभी क्या हुआ ना, देखो जनरली क्या होता है ना, यहाँ से मार्केट नीचे आया और मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट, कल का कल का दिन आप देखते हो यहाँ से मार्केट ऊपर गया था, ये आपको पता है। तो अगर मार्केट यहाँ पे आया हुआ है और यहाँ पे सपोर्ट बना रहा है, ठीक है, और बन चुका था और ये एक अच्छी कैंडल का फॉर्मेशन होकर मार्केट ऊपर जा रहे थे, तो यहाँ पे एक चीज़ थी कि हाँ डेटा निगेटिव था। अब डेटा निगेटिव रहते समय मैं जनरली अपोजिट साइड में डेटा के या ट्रेंड के कभी ट्रेड नहीं करता। मैं इस समय पे यही देखता कि करना चाहिए तो कॉल ही सेल, नहीं तो नहीं करना चाहिए। बट फिर भी ये जो प्राइस एक्शन दिख रही थी कि यहाँ से बाइंग होके मार्केट ऊपर की तरफ गया, तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं जिन्होंने कोर्स लिया हुआ है उन लोगों को पता है मैं ये चीज़ कौन सी बोल रहा हूँ। यहाँ पे मार्केट आया, यहाँ पे सपोर्ट बनाया और ये अगर ऊपर जाए ना तो ये हाई को अगर ब्रेक कर दे तो ये काफ़ी ऊपर चला जाता था और ये ऊपर की 641 की लेवल टच होती। तो मैं मुझे ये एक चीज़ थी कि अगर यहाँ से चले जाते तो मैंने यहाँ पे पुट सेल किया था। अब मैंने पुट जो सेल किया था आप लोगों को Telegram पे सारी चीज़ें मैंने बताई थी। ये देखो 21 तक आया था विदाउट एनी स्ट्रेस, ये पॉइंट्स बन गए थे, प्रॉफिट भी बन गया था ऑलमोस्ट। अब उसके बाद में मैंने यहाँ पे 15,250 के ये पुट शॉर्ट किए थे, राइट, 15,250 के। अभी यहाँ पे देखो अगर जिसने यहाँ पे पुट बाय किया होगा, पुट बाय किया होगा आप लोगों ने यहाँ पे पुट बाय करके आपको यहाँ पे पहले थोड़ा सा लॉस दिखा होगा, फिर प्रॉफिट दिखा होगा, और ऑब्वियसली वेनसडे है तो इतना नहीं बड़े प्रीमियम मैं देख रहा था, तो आपको थोड़ा हल्का सा प्रॉफिट दिखा होगा ये तुरंत ऊपर, और ये जब तक कैंडल बनी तब तक तो आपका लॉस आ चुका होगा। मतलब यहाँ पे क्या होता है ना, जब मैं सेलिंग करता हूँ तो एक्सपायरी के एक दिन पहले, एक्सपायरी नज़दीक है तो मैं यहाँ पे सेल कर देता हूँ, यहाँ पे मार्केट आता है तो फिर से अगर रिटर्न होता है तो भले ही आप देखो इस कैंडल की क्लोजिंग यहाँ पे हो गई, राइट, इस कैंडल के क्लोजिंग मेरे लेवल के काफ़ी ऊपर हो गई, तो जहाँ पे मेरा यहाँ पे एग्जिट का प्लान यहाँ पे चाहिए था तो मैंने यहाँ पे एग्जिट किया, लेकिन फिर भी मेरी जो ऑप्शन की प्राइस है वो 35 के 35 मुझे वहाँ पे लॉस नहीं हुआ। तो दैट्स द पॉइंट जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि सेलिंग क्यों करनी चाहिए, राइट। तो ठीक है, खराब कुछ नहीं है, लेकिन आप बाइंग करते हो तो आपको इस तरह से ध्यान रखना होगा। अब यहाँ पे फिर मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे फिर भी पुट सेल किए 15,250 के। कहाँ पे सेल किए, 10:30 के कैंडल के क्लोजिंग पे। हम देख लेते हैं कि 15,250 का पुट यही कहीं मैंने ऐड किया होगा, देखो 15,250 का पुट 10:30 को ऑलमोस्ट इस जगह पे मैंने 25 के आसपास यहाँ पे एंट्री कर ली थी, मुझे यहाँ पे 25 पे एंट्री मिल चुकी थी, ठीक है। आप देखो 10:30 की कैंडल है, क्लोजिंग है, इस वॉल्यूम का हम लोग हटा देते हैं, मतलब क्लियर दिखेगा। 10:30 की कैंडल है, ये ये वाली, ये वाली 10:30 की कैंडल है, क्लोजिंग बेसिस मैंने टू ट्वेंटी फाइव पे एंट्री इसको सेल कर दिया। अब 25 को सेल करने के बाद इसने लो कितने का लगाया वो देखो, 18 रुपीज़ का, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट 7 पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा था। अब 7 पॉइंट का प्रॉफिट लेने के लिए तो ट्रेड नहीं किया था क्योंकि इसने ऑलमोस्ट लो के आसपास भी आया था ये। तो I was in that thinking कि अगर मार्केट यहाँ से और थोड़ा यहाँ तक भी चला जाए तो ये जो ऑप्शन है 10 रुपये पे आ जाएगा, राइट। तो यहाँ से 15 पॉइंट्स लेना जरूरी नहीं है। अब यहाँ पे देखो मैं अगेंस्ट द ट्रेंड या अगेंस्ट द जो डेटा है उसके ट्रेड कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे चालीस रुपये का ऑप्शन नहीं बेचा या सिक्सटी रुपीज़ का ऑप्शन नहीं बेचा, हंड्रेड रुपीज़ का ऑप्शन नहीं बेचा। I just sold the particular put option of only twenty five rupees. तो यहाँ पे वो चीज़ हम लोगों को समझनी होगी। मैंने कितने का सेल किया, पच्चीस का, तो पच्चीस का ऑप्शन कितना, मतलब उसका डेल्टा कितना होगा, दौड़ेगा कितना, राइट। आप ये देखो, अब यहाँ पे क्या हुआ है ना कि मार्केट ने ऊपर की तरफ तो गया, लेकिन फिर नेक्स्ट कैंडल मार्केट नीचे आया कि कौन सी कैंडल है, इलेवन। अब यहाँ पे मेरा प्लान क्या था जो मैंने बनाया था, ठीक है पुट सेल कर लेते हैं ना, तो मार्केट ऊपर गया तो उसके प्रीमियम कम हो गए, एटीन रुपीज़ पे आया था वो, फिर इसके प्रीमियम एज इट इज़ आ गए क्योंकि नीचे की तरफ आया। तो मैंने यहाँ पे फिर जो पुट सेल किए थे वो एज इट इज़ प्राइस पे आ गए। तो मैंने और उसमें फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के या सिक्स फिफ्टी के कॉल फिर से उसी ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन के आसपास फिर से सेल कर दिया। अब यहाँ पे क्या था कि पहले फिफ्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी का, ये तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक हो चुका है, फिफ्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी का मेरा सेल है, ठीक है। अब वो ऊपर गया फिर नीचे आया। अब एक तो आप कर सकते हो कि इसको एग्जिट करो, लेकिन मैंने क्वांटिटी इतनी ली थी कि अगर मान के चलो कि अगर ये नीचे आता है तो मैं कॉल भी सेल कर सकूँ ऊपर के, क्योंकि अभी मार्केट क्या करेगा इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। देखो यहाँ पे फिर से क्या लॉजिक्स थे वो देखते हैं कि ऊपर में रेजिस्टेंस है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, और मार्केट ने यहाँ से सपोर्ट बनाया हुआ है, तो मैं यहाँ पे पुट सेल कर रहा हूँ, मार्केट ऊपर जाता है और रेजिस्टेंस लेता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मेरा पुट सेल है कॉल, तो मार्केट में ऊपर रेजिस्टेंस रहेगा और नीचे सपोर्ट रहेगा, तो स्ट्रैंगल बनाते और यहाँ मार्केट टाइम पास कर लेगा तो मुझे प्रॉफिट बन जाएगा। तो this was kind of thing. लेकिन अगर मार्केट कहीं और साइड में चला जाता है तो हम लोग उसको उस तरीके से देख सकते हैं। अब यहाँ पे फिर मैंने वो जो लेवल है आप यहाँ से देख सकते हो, आ, मैंने यहाँ पे आ, कौन सी कैंडल थी देख लेते हैं। देखो बोरिंग तो लगेगा आपको, मुझे पता है, होने के बाद कोई इंटरेस्ट नहीं लगता लोगों को, बट ठीक है, ये चीज़ें कर कर के ही धीरे धीरे समझ में आती है और फिर हम लोगों को आगे इसका फ़ायदा होता है। मैंने सब पूरा मार्केट खुद ऐसे ही सीखा है, मेरे को किसी ने नहीं बताया, बट वही चीज़ है कि करेंगे तो मेहनत का काम तो है यार, बट ठीक है, जिसको सुनना है वो अच्छे से सुनते, मुझे पता है। अब देखो क्या होता है कि यहाँ पे वो पुट तो प्रॉफिट दे रहा था, नीचे आ गया था। नीचे आने के बाद जब ये मैंने वेट किया, कैंडल क्लोज हुई ना ऊपर की तरफ, देखो यहाँ से हम लोग थोड़ा सा बड़ा करते हैं ना, यहाँ से रिजेक्शन आ गया। मैंने इस कैंडल में भी वेट किया कि देखो यहाँ नीचे आया लेकिन इसमें भी रिजेक्शन किया, लेकिन ये जब थर्ड कैंडल ऊपर जाके फिर से नीचे यहाँ पे आ गई ना, तो मैंने सोचा अब कोई मतलब नहीं है भाई, अब यहाँ पे ये हमको लॉस दे सकता है, इस पुट को निकाला जाए। <coughs> तो ये जो टाइम था ऑलमोस्ट इलेवन फिफ्टीन और इलेवन थर्टी की कैंडल होगी, राइट। अब यहाँ पे हम लोग फिफ्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी का इलेवन फिफ्टीन इलेवन थर्टी की कैंडल देखते हैं, तो इलेवन फिफ्टीन के कैंडल क्लोजिंग टाइम पे इसकी प्राइस थी 25.92, मैंने यार 25 पॉइंट के आसपास बेचा और मुझे लॉस। अच्छा, इसका हाई कितना लगा था आप ये भी देख लो, ये भी बहुत ज़रूरी है। इसका हाई जो लगा था ये लगा था 28.4 का, मतलब पच्चीस रुपये से सेल करने के बाद वो अठारह पे आया और उसका हाई लगा 28 पे, मतलब हार्डली मुझे दो ढाई पॉइंट का लॉस यहाँ पे दिखा और तुरंत ही नीचे एक रुपये के आसपास यहाँ पे आ चुका है। फिर नेक्स्ट कैंडल में फिर नीचे गया, कहाँ तक नीचे गया 21 तक, और जब फिर ये वापस आया तो यहाँ पे आप ये 25 के पास रहने के वक्त ही मैंने यहाँ पे और एक 15,600 का ये जो कैंडल हम टाइम फ्रेम देखेंगे 11:15 टू 11:30, 15,600 का कॉल 11:15 टू 11:13 अगर आप देखोगे इस जगह पे तो ये अवेलेबल था 26। तो मेरा ऑलरेडी 25-26 रुपए का पुट सेल है 15,250 का, तो मुझे स्ट्रैंगल बनानी है तो मैं ऐसा ही ऑप्शन देखूंगा जो भी 26 रुपए के आसपास हो। अब ज़रूरी नहीं कि 26 हो, 29 भी हो सकता है, 24 भी हो सकता है। तो मुझे ये ऑलमोस्ट इसी जगह पे मिल गया, फिर से 26 27 के आसपास फिर से मैंने इसको शॉर्ट कर दिया और I was thinking कि मार्केट साइडवेज जाएगा, तो एक कंफर्ट जोन यहाँ पे आ चुका था कि हाँ ठीक है, अभी हमारी एक स्ट्रैंगल क्रिएटेड है, मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए। देखो फिर मार्केट नीचे की तरफ गया और फिर ऊपर जब आया ना, अब यहाँ पे ओरिजिनल गेम स्टार्ट होता है कि मार्केट नीचे आया फिर ऊपर गया। अब मैं चाहता था कि मार्केट ऊपर जाए, राइट, ऊपर जाए फिर नीचे आए। तब उसी समय पे मुझे एक मतलब मेरी गलती समझ में आई कि यार हम कर क्या रहे हैं। अब यहाँ पे एक सबसे बड़ा पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। देखो जब ये पॉइंट बना ना मार्केट का हाई और ये एक हाई बना तो मार्केट फिर से यहाँ, अब यहाँ पे जो रिटेस्ट की मैं हमेशा बात करता हूँ वो मुझे यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिख गया कि मार्केट ओपन हुआ, नीचे आया, सपोर्ट से सपोर्ट लिया, ऊपर तक गया, फिर मार्केट नीचे आया। अब इस लेवल को ब्रेकडाउन करने के बाद मार्केट यहाँ पे जा रहा है तो ये रिटेस्ट होगा, मार्केट अगेन फॉल कर सकता है, क्योंकि अब आपको यहाँ पे पैटर्न दिखेगा। मार्केट क्या कर रहा है, एक हाई बना के मतलब ओपन हुआ, नीचे लो बनाया, फिर मार्केट ने हायर हाई नहीं बनाया, लोअर हाई बनाया, फिर मार्केट नीचे की तरफ आया। अब इस लेवल को ब्रेकडाउन करने के लिए नीचे जाने के पहले ये छोटी सी रिटेस्ट हो रही है, ट्रैप हो रहा है कॉल साइड में। तो यहाँ पे अगर मार्केट को फिर से शॉर्ट किया जाए तो हमें प्रॉफिट हो सकता है। और मेरा ये था कि हमें ये जो लो है ना, ये लो टूट जाएगा और मार्केट एक नया लो बनाएगा, राइट। तो हमें यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। तो जैसे ही मैंने ये समय आ रहा आ रहा था तो मैंने इस ट्रायंगल को हटा दिया, स्ट्रैंगल को हटा दिया। हालांकि मैंने फिर से बाद में उसको स्ट्रैंगल को बना दिया था। थोड़ी सी मेरी ओवर ट्रेडिंग आज के डेट में बिल्कुल हुई है, मैंने थोड़ा सा ओवर ट्रेड आज के डेट में किया है, but it's okay, at to मतलब एंड टू एंड प्रॉफिट ही है, कोई बहुत बड़ा ऐसा कोई टेंशन तो है नहीं, क्योंकि सुबह यहाँ पे अच्छे प्रॉफिट में था, ठीक है। अब यहाँ पे जब ये आया ना कि 12:15 क्लोजिंग बेसिस पे, तो I thought मैंने 15,500 का, मैं देखता हूँ मुझे याद नहीं, मैंने आप लोगों को आ, इसका स्क्रीनशॉट भेजा था, ठीक है। तो आ, देखो अब यहाँ पे मैं भी थोड़ा सा परेशान हो गया था कि ठीक है कि ये तो मेरा था कि मैं लॉस तो कोई कंडीशन में लेने वाला नहीं हूँ, स्ट्रैंगल बना लिया था और मैंने उसको छोड़ दिया था। अब इसको देखते हैं क्या होता है। तो अब मुझे यहाँ पे ट्रेड मिला, हाँ मैं आपको उसी समय पे नहीं दे पाया क्योंकि मैं भी थोड़ा देख रहा था। Now I will explain where I short. आप देखो ये लेवल बना हुई थी रेड कलर, यहीं पे मैंने शॉर्ट किया था। अब यहाँ पे आप प्राइस देखोगे तो 58.5 मतलब 59 के आसपास था, 15,500 का कॉल। तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर फिफ्टी इसी लेवल पे, अब यहाँ पे हम लोग एक आ, लेवल भी ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे कि ट्रेंड लाइन लेते हैं, इस हाई को ड्रॉ करते हैं, यहाँ से निकालते हैं।
व्हिडिओ चालू आहे का? हा व्हिडिओ चालू आहे.
हो
चहा पाहिजे का? चहा पाहिजे का आता?
तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग एक ट्रेंड लाइन बना लेते हैं, ठीक है। ये हाई और ये हाई अगर मार्क करेंगे ना तो अब आपको एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे मिल जाएगी। देखो मैं जनरली ट्रेंड लाइन का बहुत कुछ यूज़ नहीं करता या फिर मुझे उससे कोई ये मतलब भी नहीं है, क्योंकि ट्रेंड लाइन पे ट्रेड मैं नहीं करता जनरली बहुत, क्योंकि मेरे लिए लेवल्स इंपॉर्टेंट होती है। अब देखो ये ये नहीं बनाता, ठीक है, ये नहीं बनाता। अब यहाँ पे चार्ट को आप देखोगे ना तो डेटा निगेटिव है, तो आपने, मैं हमेशा ट्रेड के मतलब ट्रेंड जिस साइड में होता है उसी साइड में, तो यहाँ पे प्रॉफिट आपको अच्छा तभी बनेगा साइडवेज मार्केट में भी अगर आप ट्रेंड को फॉलो करते हो। ट्रेंड क्या था कि सेल ऑन द राइज. आप देखो कि यहाँ पे मार्केट आया, बहुत अच्छी सेलिंग आई, थोड़ा सा सपोर्ट बना है। अगर मार्केट को ऊपर जाना रहता ना तो मार्केट यहाँ जाता, इस लेवल पे जाके, इस लेवल पे जाके फिर ये परसेंटेज हो गया शायद, हाँ, तो इस लेवल पे जाके फिर मार्केट साइडवेज हो जाता और यहाँ पे वेट करता और यहाँ पे अगर थोड़ा टाइम स्पेंड करता तो फिर ब्रेकआउट आना चाहिए था, तो फिर मार्केट ऊपर जाता। अगर मार्केट इस हाई पे देखो ये जो कैंडल बनी ना उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तो ये रेड कैंडल बनी, और यहाँ से फिर से मार्केट ने रिवर्स कर जाना चाहिए था यहाँ से सपोर्ट लेके, लेकिन वैसा कुछ हुआ नहीं। तो अगर इसको जाना चाहिए था तो मार्केट ने यहाँ आने के बाद यहाँ से ऊपर जाना चाहिए था, इसका ब्रेकआउट करते हुए फिर ऊपर, बट ये हुआ नहीं। इसका मतलब मार्केट में निगेटिव ट्रेड लेना ही हम लोगों के लिए फायदेमंद हो सकता है। तो एग्जैक्टली वो चीज़ जब समझ में आई ना कि ये जब बन गया था ये ये कैंडल का, तो फिर मैंने सोचा कि यार this is the best way. अब मैं यहाँ पे ट्रेंड लाइन पे ट्रेड नहीं करता, हालांकि ट्रेंड लाइन भी आप निकाल देते तो ट्रेड आगे मिलता बहुत लेट, लेकिन मैंने इसी समय पे वो जो मैंने आपको ट्रेड भेजा ना वो ऑलमोस्ट चल रहा था 15,600 का, ठीक है, 15,500, सॉरी 15,500 का कॉल। इसका टाइम था, देख लेते यार कौन सा टाइम था, तो 12:30 का स्टार्ट, 12:30 का स्टार्ट। अब सेम जैसे चार्ट बना हुआ है ना nifty का, सेम चार्ट आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा, आप देख सकते हो। ये भी ट्रेंड लाइन बन जाएगी ऑलमोस्ट इस तरह से। ऑब्वियसली ये यहाँ पे तो काम नहीं करती, बट ये आप लोग देख सकते हो कि इस तरह से, ठीक है। हालांकि ट्रेंड लाइन वेंड लाइन मैंने कुछ बनाया नहीं, मुझे सिर्फ इतना ही ट्रेंड लाइन से दिखता क्या है कि मार्केट ने ये हाई बनाया, फिर लोअर हाई बनाया, फिर अगेन लोअर हाई बनाया, उससे बस इतना ही मतलब होता है। बट यहाँ पे मेरे लेवल पे मार्केट आ गया था और यहाँ पे आप देखो एंट्री कहाँ थी, ये मेरी एंट्री थी इस जगह पे 58, 58 पॉइंट समथिंग, थोड़ा ऊपर होगा। तो ऑलमोस्ट टॉप पे मैंने इस जगह पे, टॉप तो हो नहीं सकता था, ठीक है, इस कॉल का, लेकिन जहाँ पे मुझे अपॉर्चुनिटी मिली मैंने टॉप पे शॉर्ट किया और इसका जो हाई था वो था ऑलमोस्ट 62, तो ये 63 पे कभी गया नहीं, मुझे याद है, ठीक है, क्योंकि मैंने ट्रेड कर रहा था और यहाँ पे बहुत फ्लक्चुएशन से हुए, आई एम टेलिंग यू. मैंने कुछ पहले क्वांटिटी बेची fifty seven, fifty seven point something पे या 58 पे, फिर वो सिक्सटी, फिफ्टी नाइन, सिक्सटी गया, तब कुछ क्वांटिटी बेची, तो मेरा एवरेज 58 आ गया था, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे सामने वो 61 भी गया, तो 58 पे सेल कर रहा हूँ, 61.6, 62 भी एक बार गया था, लेकिन थोड़ी ही देर बाद जैसे ही नीचे आया ना, तो आप देखो एक ही 15 मिनट में इसका लो लग गया था 37। तो 58 से 37 मतलब ऑलमोस्ट होते हैं आपके 20 पॉइंट्स विद इन 15 मिनट्स। तो आपके ट्रेंड में मतलब जिस तरह मार्केट जा रहा है उस डायरेक्शन में आपने यहाँ पे ट्रेड किया, तो यहाँ पे देखो अगर मार्केट ऊपर चला जाता तो मेरा 100% स्टॉप लॉस हिट होता, लेकिन फिर भी मेरे दिमाग में और एक प्लान था कि अगर ये 60 रुपीज़ का अगर ये बढ़ जाता है और इसके ऊपर चला जाता है तो फिर मैं उसको फिर से स्ट्रैंगल बना देता, 60 रुपीज़ के आसपास का पुट बेच देता और उसको फिर बहुत लंबे समय तक रखता कि हाँ ठीक है, एक बड़ा सपोर्ट है मार्केट का, ऊपर रेजिस्टेंस है, देखते क्या होता है। बट ये जैसे ही प्रॉफिट में आया, लेकिन ऑलमोस्ट ये सब जितना भी आज का डे था ना काफ़ी हेक्टिक था, क्योंकि जनरली ऐसा होता नहीं है। बट आप देखो कि मार्केट ट्रेंडिंग था, सब लोगों को लग रहा था ऊपर जाएगा, लोग पुट बाय कर रहे होंगे, यहाँ पे लॉस हो गया, कॉल बाय कर गए लॉस हो गया। But you can save yourself कि आपको देखो आपने यहाँ पे एंट्री की, यहाँ पे एंट्री की, बट यहाँ पे रेट बन गया, तो आप लोगों को प्लान बनाना पड़ेगा कि बहुत बार क्या होता है ना कि यहाँ पे जैसे मैंने एग्जिट कर दिया, अब यहाँ पे एग्जिट करने के बाद शायद हो कि ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे मैंने एग्जिट किया, मतलब ऑब्वियसली मैंने ऊपर किया, सेल किया तो कोई लॉस नहीं हुआ, लेकिन अगर मैं यहाँ पे एग्जिट कर देता और मार्केट फिर से नीचे आता तो देखो कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैंने यहाँ पे सेल किया, यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे एग्जिट कर दिया, अगर मुझे फिर से अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आई विल सेल अगेन, छोटे से कम प्राइस में मिलेगा लेकिन उसको अगेन सेल करेंगे, लेकिन ये प्रॉफिट देके जाएगा बड़ा। लेकिन अगर ये इस जगह से ऊपर गया ना तो आपका लॉस हो सकता है, तो कहीं ना कहीं आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि स्टॉप लॉस लेना ही नहीं चाहिए, स्टॉप लॉस लेना चाहिए। अगर मैं यहाँ पे होता तो, तो थोड़ा ऊपर जाता, जैसे इसके प्राइस ऑब्वियसली मेरा जो ऑप्शन था वो अगर मुझे इसके ऊपर अगर चला जाता था सिक्स, सेवेंटी या सिक्सटी फाइव के आसपास, तो मैं इससे आइदर एग्जिट हो जाता, बंद कर देता, क्योंकि मेरा ठीक ठाक प्रॉफिट तो था ही वहाँ पे। तो इसमें ना बोलते हुए भी छः सात हज़ार का प्रॉफिट रहता ही था, राइट।
तो उसको बंद कर देता सिस्टम कि हाँ ठीक है मैंने ट्रेड करके देखा नहीं हुआ, either I can create the strangle at that time, नहीं होता है तो उसको एग्जिट कर दो। लेकिन ये प्लान सक्सेसफुल हुआ और मार्केट कंटिन्यू नीचे की तरफ आया और फिर मैंने उसको काफ़ी होल्ड किया, आप देख सकते हो। फिर इसका जो लो लगाना मार्केट में बॉटम बना वो ऑलमोस्ट थर्टी के आसपास बना, तो यहाँ से थर्टी पॉइंट्स बहुत आसानी से आ गए। और मैंने जो शॉर्ट किए थे ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड क्वान्टिटी की थी, तो ऑब्वियसली और उससे ज़्यादा क्वांटिटी तो ले नहीं सकते थे क्योंकि थोड़ा सा मार्केट ऑलरेडी ये इस जगह पे ऐसे कंडीशन पे था, तो एट लॉट ही शॉर्ट किए थे। बट ये एट लॉट शॉर्ट करने के बाद भी बहुत अच्छा प्रॉफिट बना। उसके बाद में थोड़ा सा वोलेटिलिटी हुई मार्केट में, लेकिन कोई दिक्कत नहीं हुई। आप यहाँ से देख सकते हो कि फिर मार्केट देखो अभी यहाँ फिर नीचे आया, तो यहाँ नीचे आने के बाद हम लोगों को एक चीज़ समझनी है कि मार्केट नीचे की तरफ तो है, तो मार्केट तो जाएगा नीचे, बट कहीं ना कहीं अब यहाँ से मार्केट नीचे इस लेवल तक आएगा क्या, तो थोड़ा देख लेते हैं। तो अभी कहीं ना कहीं ये एक इंपॉर्टेंट मार्केट की लेवल थी, ठीक है। अब यहाँ पे इसको ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है, ये मार्क करें या इसका हाई करें। आप देखोगे इसका एग्जैक्टली जो हाई है ना, इसी हाई से इसने लो पे टच किया और मार्केट ऊपर की तरफ मूव हो गया, ठीक है। लेकिन जिसने भी अगर उस कॉल को रखा होगा कि ठीक है मार्केट निगेटिव है, कुछ नहीं होने वाला, अगर ये थर्टी पे भी आता है कि जो हमारा ऑप्शन थर्टी पे आया था ये बाउंस भी होता है, तो यहाँ बाय करके जाने के कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये जो जोन है अभी मार्केट ऊपर भी जाएगा तो कहीं ना आप देखो फिर से ऊपर गया, फिर सेलिंग सेलिंग सेलिंग, थोड़ा सा टाइम पास हुआ, ऊपर जाके मार्केट को यहाँ पे टच करके फिर से मार्केट में आखिरी आधे घंटे में सेलिंग आ गई। <clears throat> अभी मार्केट का जो क्लोज टाइम, मतलब मार्केट की जो क्लोजिंग है ऑलमोस्ट आज के डे लो के आसपास में है, और जो हमारा फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का कॉल है वो ऑब्वियसली एंड टाइम पे थोड़ा सा थर्टी सेवन पे हो गया, लेकिन इसका थ्री, थ्री ओ क्लॉक के पास आसपास देखोगे आप थ्री फिफ्टीन को, तो इसकी प्राइस थी थर्टी फोर के आसपास। तो भी आपको एक बहुत अच्छा प्लान मिलता है एग्जिट का, और इस तरह से ट्रेड करते। हाँ, अगर बाय करते तो फिर अलग बात होती। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि बाइंग का सिनारियो क्या हो सकता था, किस तरह से। यहाँ पे जो हमने एंट्री की थी ऑलमोस्ट ट्वेल्व थर्टी को एंट्री थी, तो मैं यहाँ पे कौन सा ऑप्शन बाय कर सकता हूँ, फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पुट, राइट। फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पुट देख लेते हैं, टाइम है ट्वेल्व थर्टी को, ठीक है, ट्वेल्व थर्टी को। अब यहाँ पे हमने ट्वेल्व थर्टी के ओपनिंग पे उस कैंडल का जब ओपनिंग हुआ तब इसका ओपनिंग यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। प्राइस कितनी थी, नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सेवन। तो आप कहीं ना कहीं यहाँ पे इसका एक प्लान बना सकते थे कि चलो वहाँ पे अगर ये बॉटम बना हुआ है तो ये तब थोड़ा सा ऊपर आएगा, तो यहाँ पे आप लोग बाय कर सकते थे एक सौ पाँच एक सौ छः पे, ठीक है। दैट डिपेंड्स ऑन यू कि आप कहाँ पे बाय करना चाहते हो। आप अगर इसका ब्रेकआउट का वेट करोगे तो आपको यहाँ पे एंट्री मिलती थी ऑलमोस्ट वन ट्वेंटी के आसपास। वन ट्वेंटी से आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसका हाई बना ऑलमोस्ट 162। तो ऐसा नहीं है कि बाइंग में प्रॉफिट नहीं होता। <clears throat> तो अगर देखो मैं सेलिंग करता हूँ बॉटम पे करता तो ऑब्वियसली बाइंग करने की यहाँ पे 97 पे भी आपको एंट्री मिल जाती, या फिर अगर आप चार्ट को देखते हुए करते हो और ब्रेकआउट भी करते हो तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे भी एंट्री मिल सकती थी। अगर 120 पे भी एंट्री होती थी तो 120 से यहाँ पे गया 162, तो 40 पॉइंट्स की मूवमेंट हुई। और उसके बाद में यहाँ से 97 से अगर देखें तो ऑलमोस्ट ये, अ, 100 से कंसिडर करते हैं, 97 पे तो होगी नहीं इतना, तो 100 से भी कंसिडर करते हैं तो ऑलमोस्ट 60 पॉइंट की मूवमेंट हुई। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम, जो मेन प्रॉब्लम है ना, अब आपको देखें हाँ यार यहाँ पे एंट्री करती ये बन जाता, लेकिन आप यहाँ पे निकलने वाले थे क्या, वो मुझे बताओ। क्या आप is it possible to exit? मैं नहीं कर सकता भाई। कहीं ना कहीं जब ये यहाँ से 120 से अगर 100 पे बाय किया है, 120 बाय किया, ये 150 पे चला गया ना, हम लोग तभी एग्जिट हो जाते। नहीं भी हुए तो ये कैंडल देखो आप, इसका लो कितना लगा है 130। जो यहाँ पे आपने 120 पे एंट्री की, आपको 155 पे दिखा, मतलब वहाँ पे आपको 35 पॉइंट्स का प्रॉफिट, और ये तुरंत आ रहा है फिर से 130 पे, अब 9 पॉइंट का प्रॉफिट। आप मुझे बताओ यहाँ पे कितने लोग एग्जिट होंगे? यहाँ पे किसी को कॉन्फिडेंस नहीं रहता कि फिर मार्केट ऊपर जाएगा, बट ये लो लगाते ही बहुत लोग इस कैंडल में निकल जाते हैं। हालांकि फिर ऊपर गया एक सौ वन फोर्टी फोर पे इसने हाई लगाया, और जो लोग वेट करते हैं फिर उनको लगेगा नहीं ऊपर नहीं जाएगा, फिर इसका लो देखो 131 के आसपास है, फिर यहाँ से और नेक्स्ट टू नेक्स्ट कैंडल आप देखोगे जो 153 से गिरा तो डायरेक्टली यहाँ पे लो लगा 102। मतलब जिसने यहाँ पे बाइंग की है उसने अगर वेट करते रहा तो वो लॉस में भी गया। हालांकि फिर मार्केट जो है वो पूरा साइडवेज रहा। क्लोजिंग बेसिस पे अच्छा क्लोजिंग हुआ है, क्योंकि नेक्स्ट 15 मतलब लास्ट 15 मिनट में nifty में एक थोड़ा सा सेलिंग आया लास्ट 15 टू 30 मिनट, इसीलिए ये बेचारा जो ऑप्शन है 115 का 130 पे 135 पे चला गया। अदरवाइज आप देखो इसका जो लो है ना, यहाँ पे आपको क्लियरली दिखेगा, इसका जो लो है वो ऑलमोस्ट गया है 93 तक। तो इस तरह से अभी यहाँ पे देखो कि ये ऑप्शंस जहाँ पे बाय किया बॉटम में फिर भी आपको लॉस दिखा होगा, लेकिन अगर जिसने वो जो पुट ऑप्शन जिसने सेल किया, मतलब कॉल ऑप्शन 15,000, और वो तो मैंने 15,500 सेल किया था उस जगह पे, राइट, 15,500 इस जगह पे, मतलब कौन सा ऑलमोस्ट एट द मनी मैंने शॉर्ट किया था, ठीक है, 480 पे मार्केट था, मैंने 15,500 शॉर्ट किया था। अब 15,500 शॉर्ट करने के बाद कहाँ पे हम लोगों ने एंट्री की थी कि यहाँ पे, यहाँ पे हम लोगों ने एंट्री की, मार्केट नीचे आया लेकिन ये कभी भी ऊपर नहीं जा सका। अब देख लो ये कभी भी इस लेवल के आसपास नहीं गया, आपको क्लियरली दिखाई देगा। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ हम लोगों को समझनी पड़ेगी कि ये कभी भी उस जगह पे नहीं गया कि जहाँ से हमने सेल किया हुआ है। मार्केट ऊपर आया पुल बैक, लेकिन नीचे आके फिर से नीचे की तरफ ही रहा। और क्लोजिंग कहाँ पे है ये, सॉरी 15,000, ये क्या गलत निकाल दिया हमने, wait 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 wait, 15,500 का कॉल ही है ना, हाँ सॉरी।
इसको देख लेते हैं, हमने गलत ये अपडेट ही नहीं हुआ था, ठीक है। देखो हम लोगों ने यहाँ सेल किया था इसको 58, ये नीचे आया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, क्लोजिंग देखो 37 पे। कभी भी जहाँ पे हम लोगों ने सेल किया इस प्राइस पे जा नहीं सका। तो कहीं ना कहीं ये ब्यूटी होती है जब आप सेलिंग करते हो, और खासकर थोड़ा सा ध्यान रखना होता है एक्सपायरी के दिन और जब प्रीमियम नहीं बढ़ते हैं, ठीक है। तो उस समय पे आप देखो यहाँ पे कोई टेंशन नहीं था कि 50 तक आया था, कुछ क्वांटिटी आप बुक कर सकते हो इस जोन में और कुछ क्वांटिटी रख सकते हो, एट द डे एंड आपको अच्छी क्लोजिंग मिलेगी। So basically this was a day. अब रही बात bank nifty की, तो bank nifty को भी देख लेते हैं। तो इस तरह से nifty का आज ट्रेड प्लान हुआ है। अब आगे क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है, वो सारी चीज़ें नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, कल का प्लान। अभी bank nifty में देखोगे तो nifty में तो एक अच्छा गैप डाउन हुआ और थोड़ा सा ट्रेंडिंग भी था, मतलब हम लोग ट्रेड करके कहीं ना कहीं स्क्रीन पे प्रॉफिट दिखा, हम लोग उससे लॉक कर सकते थे, राइट। तो कहीं ना कहीं देखो मैं बहुत बड़े प्रॉफिट नहीं करता, छोटी प्रॉफिट होते मेरे, लेकिन सेफ्टी बहुत मैटर करती है। तो कहीं ना कहीं आज थोड़ा सा जनरली मैं बहुत कॉन्फिडेंटली ट्रेड करता हूँ, लेकिन आज मेरा भी थोड़ा सा आ, ये हो गया था, तो बट उसको सही जगह पे पकड़ा तो वहाँ से बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल गया। हालांकि मैंने कभी लॉस लिया नहीं, मॉर्निंग में भी प्रॉफिट लिया, नेक्स्ट टाइम मैंने उसको स्ट्रैंगल बना लिया था। बट वही चीज़ होती है कि आप बहुत सारे ट्रेड हो जाते हैं, ओवर ट्रेड बन जाता है, राइट। अभी bank nifty को देख लेते हैं, तो देखो bank nifty ओपन हुआ, सीधा लेवल को क्रॉस करके। अब देखो यहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे अगर आप ट्रेड करोगे तो ये जोन आपको दिखाई दे रहा है, तो मार्केट ने कहीं ना कहीं यही से सपोर्ट लिया, ऊपर गया फिर नीचे। bank nifty में आज के डेट में कुछ नहीं था, सिर्फ साइडवेज जोन ही था, तो कुछ भी ट्रेड नहीं बना ढंग का। अगर कोई स्ट्रैंगल बना देता कि साइडवेज जोन है कि कोई मार्केट कुछ नहीं करने वाला, तो यहाँ पे आप लोगों का प्रॉफिट बन जाता। तो, तो स्ट्रैंगल बना के अगर कोई इस जगह पर ट्रेड करता तो कुछ नहीं था कि ऊपर गया नीचे गया ऊपर, बट कहाँ पे स्ट्रैंगल को सीखना है तो यूट्यूब पे वीडियो पड़ा हुआ है, काफ़ी सिस्टमेटिक तरीके से। मैं ऑब्वियसली पहले स्ट्रैंगल बनाता था, but now days I am doing only directional trade. But whenever I found that कि मार्केट can go sideways, उस समय मैंने जो कॉल सेल किया या पुट सेल किया उसको मैं हेज कर लेता हूँ, दूसरे साइड पोजीशन बना के और स्ट्रैंगल बना के रखता हूँ। फिर अगर मेरे तरफ मार्केट, क्योंकि देखो क्या होता है ना, मैंने कोई पचास रुपये का ऑप्शन बेचा है, राइट, फिफ्टी रुपीज़ का ऑप्शन बेचा है, अब फिफ्टी रुपीज़ का ऑप्शन बेचा, अब वो फिफ्टी फाइव पे चला गया, मेरा स्टॉप लॉस हिट करने से अच्छा मैं फिफ्टी फाइव का कॉल बेच देता हूँ, ठीक ठीक है। अब उससे क्या होता है ना कि मार्केट में मेरा कॉल सेल भी है, पुट सेल भी है, मार्केट साइडवेज जाता है या एक साइड में चला जाता है, तो मुझे यहाँ पे कंफर्ट जोन मिलता है कि डिसीजन लेना कि मार्केट कहाँ पे जाएगा। जिस साइड के मार्केट डायरेक्शन पकड़ रहा है फिर मैं दूसरी पोजीशन उसको निकाल के फिर उसको मैनेज कर लेता हूँ। अगर इस तरह से ट्रेड करते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें अच्छे से आप कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो। तो friends this is all about. अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हो, मैं आप लोगों को सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। होपफुली ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। ऑब्वियसली 36 मिनट का वीडियो बनाए, बट सीखने को ज़रूर कुछ मिला होगा। मैंने पूरी कोशिश की आप लोगों को सब कुछ बताने की, किस तरह से माइंडसेट था, क्या था, कहाँ पे गलती हुई या हो सकती थी, या किस तरह से। देखो मार्केट हमेशा ट्रेंडिंग नहीं रह सकता, एक दिन मार्केट ट्रेंडिंग था, एक दिन मार्केट हमेशा मतलब बहुत समय पे ये चीज़ होती है कि मार्केट साइडवेज चला जाता है, तो we have to create the skill, we have to develop such kind of skill कि मार्केट ट्रेंडिंग हो तो भी प्रॉफिट करें और मार्केट साइडवेज या फिर वोलेटाइल है तो उस समय पे भी <clears throat> हम लोग अपना प्रॉफिट बुक कर सके या फिर सेफ्टी के साथ ट्रेड कर सके। नहीं तो क्या होगा, ट्रेंडिंग है तो सारी दुनिया पैसा बना रही है, ठीक है, और साइडवेज हो जाए तो जितना कल कमाया उससे ज़्यादा आज जा रहा है, तो इसमें कोई मीनिंग नहीं होता है, कोई मतलब नहीं होता है। ट्रेडिंग मतलब ये नहीं है कि मार्केट ट्रेंडिंग हुआ तो मैं पैसा बनाऊंगा और मार्केट साइडवेज हुआ तो मैं पूरा मार्केट को दे दूंगा। You have to develop such kind of skill as a trader. अगर आपको प्रोफेशनल ट्रेडर बनना है तो आपको वो सारी चीज़ें आनी चाहिए कि मार्केट भले ही कैसा हो, जिस तरह से मार्केट है ना, न्यूटन्स लॉ आप लोगों को पता है, to every action there is a reaction, तो इन दैट सिंपल वे, तो अगर मार्केट जिस तरह से एक्ट करता है हमारी रिएक्शन उस तरह से होनी चाहिए। तो इस चीज़ों को थोड़ा टाइम लगता है, प्रैक्टिस करो, एनालिसिस के वीडियो देखते रहोगे तो वो चीज़ें धीरे धीरे डेवलप होगी। और obviously I am with I am with you, कोई भी डाउट हो तो मैं आप लोगों का क्लियर करते जाऊंगा। So friend, thank you for listening the video, for long duration का वीडियो है। सो धन्यवाद सभी लोगों को, जय हिंद, जय भारत।